आज दोस्तों एक ऐसे स्टॉक के उपर चर्चा करने आया हूं जो मेरे वाच लिस्ट में बहुत समय से है और आज जिस तरह से उसने कह सकते हैं आप अपने सपोर्ट से वापा से बाउंस किया है मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूं कि इस स्टॉक के उपर मैंने कुछ समय पहले वीडियो बनाई थी और मैंने कहा था कि यह स्टॉक बहुत ज़्यादा अच्छा तो है लेकिन थोड़ असा भी मुझे उपर इस तरों पर लग रहा है और जो रेंज मुझे लगती है 250 से लेकर के 230 to 250 एक बहुत बहुत शांदार रेंज जहां पर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं इन्वेस्पेंट शुरू कर सकते हैं और वो निवेशत जो लॉंग टर्म में काफी अच्छी है काफी प्रॉमिसिंग कंपनी में निवेश करना चाहते हैं उसमें कर सकते दोस्तों इसके और इसके नमबर आए नमबर जो है आप कह सकते हैं म्यूटेट थी कहीं से कोई बहुत ज़्यादा आपके जित्ते हैं बढ़त नहीं देखने को मिली या कोई बहुत ही ज़्यादा अब ऐसा कुछ सिनारियों नहीं बना कि कोई बहुत शांदा रिजर्ट आएं स्टॉक को भागना चाहिए और स्टॉक ने वैसे ही रियाक्ट किया निगेटिव बट अब आप जो रेंज दोस्तों मुझे लग रही है स्टॉक की वो काफी अच्छी लग रही है और इन्वेस्मेंट और जो निवेशक आपको मैं जब दिखाऊंगा इसके के लिए चार्ट जो मुझे पसंद आते हैं आपको दिखाऊंगा था आपके कहूंगा कि क्यों मुझे ये स्टॉक बहुत बहुत ज़्यादा पसंद दोस्तों नमश्कार दोस्तों मेरा नाम इपदा मिश्रा और आज बात करने वाला हूँ मैं नाम की नाम निप्पॉन एसेट मेनेजमेंट कमपनी की दोस्तों तो हर एक चीज़ में चर्चा करेंगे दो पार्ट में लग भग ये वीडियो राइड़ दोस्तों पहले में थोड़ी चर्चा करूंगा और रिजर्ट के के लिए टेकनिकल एनियासिस की कहां सपोर्ट दिखता है क्या है उसके बाद अपन चलेंगे कुछ हाइलाइट्स के उपर और आखरी का जो पार्ट होगा दोस्तों वो होगा पहला Q2 के हैलाइट्स और जो कॉन कॉल हो थी कॉन तो अब सीधा मैं आपको लेकर चलता हूं उस पूरी एन्सस के तरफ एक एक चीज़ा चेजा करने के लिए देखें नाम निपन लाइफ इंडिया एसेड मेंड लिमिटेड और देखें 0.78% की तेज़ी दिखा रहा है और यदी में आपके सर्चा करूं और मैं इस वीडियो जो रिकॉर्ड कर रहा हूं लगबक जीड बज़े हैं दोस्तों तो ऐसा नहीं है कि स्टॉक बहुत जादा भाग जाएगा लेकिन हां नीचले स्टरों से आपने तेजी देखी है अब बताता हूं मैं आपको मैंने लास्टाइम कहा था कि 2 आप कह सकते है और मुझे अभी भी लगता है अगर आपने इस तरों पे से निवेश किया हुआ है इट्स वेरी गोडियो इन्वेस्मेंट दोस्तों और मैं आपको पताता हूं दोस्तों देखिए जरा हम पीछे इतिहास में चलते हैं और स्टॉक का पांच साल का देखते हैं रण अप कैस और यही कारण मैं कहता हूं दोस्तों लाँट अब से गोड थेंग लेकिन जो लाँटा। ए इसमें आपको जो खर्धारी कर न रहती है वह सैपी मूड में करनी रहती है और यही कारण दोस्तों यूदि आपने धीरे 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 अराम से खड़िदा रहता आपका अगर मैं कहता हूँ अगर आपका share price average यहां पे भी रहता तो आप एक समय अच्छे खासे return में रहते अगर हम यहां से देखें तो 53% का return आपका यहां रहता ठीक है और एक बार आप भागते भागते stock आपको 55% की return देदी रहते ठीक है और currently जो यह level है दोस्तों यह बह important range stock के लिए यह ठीक है और फिर ऊपर में थोड़ा सा यहां वाला तो एक कौन सी range है पहले देखें जो support है यह 254 के आसपास वहां से run up ले लिया उसके पाद 220 तो यही है 220 और यह सबसे बड़ा है यह दोस्तों एक हैल 135 के आसपास है बट मुझे नहीं लगता stock किसी भी हालत में 200 के level को तोड़ेगा दोस्तों ठीक है 200 को तोड़ना बहुत बहुत तफ है यादि बाजार में कोई बहुत जादा negativity आ जाए कोई बहुत जादा किरावट आ जाए तो मैं नहीं कहता क्यों हमेशा कहता हूं stock market है ऐसी जग है जहां पर कोई भी चीज आप कह सकते हैं कि नह अब बात करते हैं मैं ऐसा क्यों बूल रहा हूं एक एक चीज में चर्चा करेंगे दोस्तों फड़ा सा इंट्रो में आपको बता दूं तो देखिये आप देखें market leadership the company has one of the largest market share in the ETF segment आपको पता होगा गोल बीज गोल बीज हो गए तो जो भी बीज के साथ रहते हैं बैंक यह तमाम निपॉन के ही रहते हैं दोस्तों तो आप देखिये यही करण largest market share in the ETF segment में और जिसकी 36,100 करोड रुपे की asset है जो कि अब बढ़ चुकी है कितनी मैं आपको आगे बताऊंगा the company has the largest of passive product passive product यानि जो passive funds है उसमें सबसे बड़ा largest suit इनके पास है कैसे 22 ETF से दोस्तों औ और पांच index funds है ठीक है और देखिये इन्हों आठ नए फरंट लाउंच किये इस fiscal year में दोस्तों indicating its strong commitment to the investors first philosophy with over 23 lakh folios ठीक है NIFMF has 42% industries folio market share ठीक है तो देखिये company अच्छी है market leader है कही जगों पे लेकिना कुछ इसकी problem है कि यह है इसके fund का जो flow से दोस्तों वो debt की तरफ जाता जा रहा है ऐसा क्यों बोल रहा हूं आपको आगे मैं बता हुआ ठीक है आगे देखें हाई शन ब्यॉंड भी थर्टी सिटी अब यह बी थर्टी सिटी क्या होती है देखिए mutual fund में दो चीजे होती है एक T30 और एक B30 T30 मतब दोस्तों top 30 cities यानि भारत की top 30 cities में जो companies आती है उसमें जो cities आती है उन्हें T30 के आ जाता है और T30 के beyond जो यानि की जो top 30 cities है उसके बाद दिखेंगे तो B cities B30 cities में आती है और Nepal का जो main target है वो यही है दोस्तों the company is the leader in the beyond top 30 cities segment or B30 location B30 location of a higher share of equity assets compared to non-equity assets ठीक है this segment contributed AEM of 41,260 crore out of which 75% of equity assets ठीक है और यह जो section है उसमें 75-50 जो लोग निवेश करते हैं वो equity assets में निवेश करते हैं इसमें 75% of total assets are source from beyond 30 cities दोस्तों higher in the industry average of 60.6% और यह 17.5% दोस्तों जो की total asset दोस्तों top 30 cities के बाहर में और जो की इंडस्ट्री के एरवज 16-100% से 16% से भी जाथ है दोस्तों तब आपको समझ में आया होगा company Nepal India मुझे क्यों परसंद है ठीक है लेकिन आप एक बास समझे कई लोग आप सुनते होंगे बहुत huge potential है कई लोग यह कहते होंगे कि जो mutual industry वो आने वाले समय बढ़ने वाली है तमाम चीज़ेस हैं दोस्तो लेकिन समझे आप competition उतना ही जादा बढ़ते चला जा रहा है और इन companies के लिए जो सबसे बड़ी problem मुझे लगती है और एंडल्स भी देखते हैं वो है margin margin sustain नहीं हो पा रहे हैं दोस्तों और यही कारण है कि इतनी huge growth की opportunity होने के बहुजूद भी जो share price है वो उतना rely नहीं कर अतना भाग नहीं रहा है दोस्तों ठीक है तो अब चर्चा करते हैं exactly यह पहला पाठ हमारा है खत्म हुआ अब next part में चर्चा करूँगा एक एक चीज़ों के उपर क्या क्या चीज़ों के उपर कि ici securities की report है वो आपके साथ share करूँगा जहां पर quarter two के numbers और कॉन को दोनों ही अपन बात यह करेंगे दोस्तों देखें यह रही company आप देखें तो आप आएंगे जो shareholding pattern है इसका अभी यह जून तब का है promoter 73.6.3% की holding रखते हैं दोस्तों अब देखें निपॉन लाइफ इंडिया AMC is among the largest asset manager in the India with an AM size of 3.49 लाग करूड साढ़े तीन लाग करूड के आ 87,200 प्लस distributor 87,200 प्लस distributor एंगे पास दोस्तों ठीक है target इस ने दिया है दोस्तों 300 रुपए का यानि अगर आप 250 में इसमें खरीदे होते तो at least at least आपके पास 20% का upper trajectory रहती ठीक है अब बात करते हैं एक एकीज़ों की ठीक है आप देखें market share as of quarter 2 of energy was at 7.3% नेपॉन इंडिया का जो market share है वो 7.3% दोस्तों ठीक है यानि ग्रोथ की गुण्ज़ाइस बहुत जादा है strong presence beyond 30 cities मैंने आपको बता है to contribute 18.2% total EM use beyond 30 cities दोस्तों इस company के जो EUM है asset and management उसका 18% से भी जादा की contribution देती है अब भई जो quarter to final 23 results वो कैसे थे तो देखे steady quarter quarter मैंने कहा था पहले सी आपको कि कोई बहुत सा surprise नहीं लाया लेकि negativity नहीं लाया और एक कह सकते हैं आप कि एक steady return था दोस्तों ठीक है आप देखें तो आप पाएंगे कि जो यहाँ पे दोस्तों EUM है वो was at इतने मेरा दोस्तों यानि year on year में साथ प्रतिशत की व्रिद्धी थी और 2% की quarter quarter market share भी steady रहा साथ देशनों तीन प्रतिशत पे revenue जो था वह 5% बढ़ा quarter quarter two at rupees 331 करोड year on year दोस्तों यह flat yield थी तो दोस्तों पैट जो है वो quarter quarter देर पे 1.3% बढ़ाई किया to 206 करोड यानि देखिए quarter में ज़्यादा बात करने लाए कुछ है नहीं हमारे पास quarterly result बहुत ज़्यादा flattest से रहे दोस्तों ठीक है अब फड़ा नीज़े चलते हैं और ICIC कह रही कि वह वाट शुट इंवेस्टर दो तूँ देखिए निपोन लाइफ इंडिया एंडिया एंची शेर वस वाल्डटाई इंडर रीजन पार्ट द्यू टूट इंड अंड इंडूस्टरी एउम देखिए कुछ समय से न जो निपोन इंडिया है उप्री स्थम से लगातार गिरावट दिखा रहा है और रीजन रीजन ही है कि जो को God उशार नहीं और बहुत दा टेजmee लूसके करदrr जो यह चक्रण सकते हैं वो बहुत दावलेटर रही है और सब्राइए और यही कारण है कि his % Dallassite किया दुस्तों और वार्य से घृट कर दिया है अं सुपिरियर अक हावेवर प्रेशर ईडियृ रीमें ओ 외 और यह सिर्फ मैं आप बता दू निपॉन के लिए नहीं है पूरी इंडस्ट्री के लिए है दस वी वैल्यू निपॉन एमसी एट अप्रॉक्सिमेटली 5.2% अब बात करते हैं कि ट्रिगर फूचर प्राइस पर्फॉन क्या है तो देखें शुपीर फंड पर्फॉन्स एंडस्ट टेल्वन डेट फ्लो इस एक्सपेक्टट एड तो एड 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 एउम ट्रेंड देखें पर्फॉन्स तो फंड्स की बहुत शांदार है और यह इसकी बहुत मजबूत ही है निपोन की इसकी फंड की फ्रकांब बहुत अथी रही है और जो टेलवंड दोस्तो डेट फ्लो की वो कह सकते हैं आप अप अटिसेफल्वन्ड टेलवंड मतलब होता है दोस्तो पॉसर्ट जीज नेगेटिव नहीं एंटिसेफिट टेलवेंड डेट debt flows is expected to aid AUM trend और यह जो debt flows में लगातार आ रहे हैं दोस्तों पैसे यह जो AUM का trend है यह ऊपर की तरफ इससे लेके जाएंगे आगे आपको मैंने पता है था dominant presence, ETF segment, strong distribution strength and operational capabilities to support earning now anticipation of a gradual fall and yield remain in overhang यह जो yield है न दोस्तों ठीक है और यह लगातार गिर रही है दोस्तों company की यह अपने आपने एक overhang बना हुआ है दोस्तों ठीक है और आपको मैं आगे दिखा हूँ तो आप देखें जो की risk में भी यह company जो बात कह रही हूँ यही कह रही है trend of flow in debt debt scheme जोसकी debt scheme है न उसमें लगातार flows दोस्तों जो trend of flows है वो उसकी तरफ दिखाई दे रहे हैं और यहीं ट्रेजेक्ट्री है यह नीचे की तरफ जा रहे है यह southwards दोस्तों तो यह अपने आपने प्रॉब्लम बनी हुआ है ठीक है अब बात करते हैं performance की पर ठीक से दोस्तों केई Q2 financial 23 results muted operational performance quarter 2 के number muted रहे है कोई डाउपनी आठे देखे नाम इंडिया reported a muted operational performance quarter 2 of 23 revenue from operation was a 5% quarter on quarter at 331 करूर देखे जो revenue from operation रहा है quarter on quarter रहे के 5% बढ़ा और 331 करूर पहा है यानि आपके आसके muted रहा ना कहीं गिरावाट यह नहीं बहुत था बड़ा इल्ड वर अंडर प्रेशर इल्ड तो बहुत प्रेशर में दोस्तों में अकाउंट आपका फंड साइस तो बढ़ रहा है वह अभी भी नीचे है दोस्तों और यह प्रॉब्लम लगातार बनी रहेगी ठीक है अधर इंकम जो थी दोस्तों 81.9 करोड रही दोस्तों जो कि पिछले बार में लॉस में थी और यह पॉसिली चीज क्या थी जो अधर इंकम है उससे आप लगबट 82 करोड रूपीज कमाएं जो कि पिछले साल में इसी करोड़ में आपने 16 करोड जादा का लॉस में थी आप ओप्रेटिंग एक्सपेंसे लार्जली फ्लैट सिक्वेंशली एट 146 करोड जो अप्रेटिंग एक्सपेंस है वो फ्लैट रहा 146 करोड में इस पिछले से लिए इस पिछले से लिए जाद इंडस्ट्री की जो एउम है वो दो परसंट आप तीन परसंट बढ़ रही क्वाटर वहीं निपॉन निगेटर में चला गया और यहीं इस प्रॉब्लम थी स्टॉप की नव एटिएफ संट लिक्विड स्कीम ग्रूज 7 परसंट 2 परसंट रिकर्ट रिस्पेक्टिवली देखिए इसका एटिफ तो स्टॉंग साइड है इसलिए एटिएफ साथ प्र आगे चलते हैं देखेंगे नाव SIP book increased sequentially from 2280 crore to 2560 crore in quarter to financial 23 with number of folios increasing from 41 lakh in quarter first year 23 to 43 lakh in quarter to 23 versus 36 in quarter to a financial year 22 मतलब क्या है तो देखिए जो SIP book है दोस्तों वो sequential basis पर बढ़ी है at from rupees लबग 2,280 crore to 2560 crore quarter to financial 23 जो इस साल का financial 23 रहा याने SIP book में बढ़ातरी हुई है दोस्तों और जो folio दोस्तों वो 21 lakh से और 21 lakh से बढ़ करके 43 lakh पर रहे हैं दोस्तों ठीक है और एक साल पहले तो यह number 36 lakh था दोस्तों याने शांदार तरीके से बढ़ातरी है आपको चाहे SIPO चाहे folio numbers में हुई है तो यह कितनी मजबूत है से आपको यही समझ में आना चाहिए कि इसमें निपॉन इंडिया का जो मार्केट शड़ है 18.3 परसेंट है जब की पूरी इंडुस्री का एवेज मात्र 16.9 पर्टी शड़ तो यह तो यह टोटल इंपोरेंट की यह टेक अवेज थे इनके के लिए अब बात करते हैं जो कि एक बहुत इंपोर्टेंट सेगमेंट होता है कॉन कॉल का कॉनफरेंस कॉल से क्या चीज़े निकल के आ रही है तो देखिए कंपणी में कंपणी ने कहा है इसमें दाट बेस्पाइट वोलेटाइल मार्के दूरिंग दूरिंग दूर्टेंट्री मेंटेंड हेल्दी ग्रोफ मोमेंटम ड्रिवन बाइयर रिटेलियर अवेरनेस एंड पाटिसिपेशन देखिए कंपनी कहे रहे है महां में पता है कि बाजार इतना जादा वालेटाइल रहा पूरे क्वार्टर में हमने जो है मिंटेन क्या किया हेल्थी ग्रोफ मोमेंटम मेंटेन क्या और रिटेल अवरनेस और पाटिसिपेशन गाट इंडूस्री अंडुर्ट क्रोफ व्यों में बढ़ा ठीक है आगे है जो टोटल 14% of SIP AUM 14 प्रतिशत की जो टोटल SIP AUM है दोस्तों continued for more than 5 year compared to 10% of the industry आप समझेए शबूदा प्रतिशत यानि आप देखे जो SIP करते हैं न वो 14 प्रतिशत आ रही है निवेशकों से पूरे पिछले 5 सालों में यानि यह स्टेडी रही है और इंड़स्ट्री के अबर्च कित्ता रहा है 10 प्रतिशत विच इस वेरी फाइन लोवर टिकेस है शोन लॉंगर विंटेज ठीक है जो लोवर SIP होती है वो बहुत ही बहुत लंबे समय से ठीके रहें ऐसा शो कर रहा है और SIP ऐसी ही की जाती है दीरे दीरे अराम से निशले स्तरों पे खरदारी करते रहें चाहिए Now in Q2 it added 8000 investors who accounted 92% total industry ETF addition ठीक है आठ हजार 9 investors जूड़े दोस्तों जो की 92% रहें total industry ETF के दोस्तों यहनी quarter two में तो Nippon ने ETF में धमागा कर दिया दोस्तों ETF average daily volume across two firm remain far ahead of the industry और दो जो ETF रहें निपन के वो जो बाकी इंडस्ट्री के ETF है उनसे बहुत आगे रहे average daily उनके जो volumes रहे which is fine देखें जो digital platform है वो 56% total new project transaction का के लिए पार्टी यानि जो digital transfer जो digital platform से चाहे आप कहा सकते हैं काई हो गया या अन्य जो ब्रोकरे जाओ से होता है या अन्य डिजल platform होते है उसके थुरू इनकी ETF में जो निवेश हो रहा है दोस्तों ETF में नहीं जो इनके नए पर जैसके जो टोटल the management is open to strategic partnership for growth देखे औरगने ग्रोथ के लिए company management बहुत धादा open है partnership for growth के लिए now debt flows have reduced at industry level as well as for NAM India mainly due to rise in yields shift was seen from long dated debt into over and liquid scheme देखे जो debt inflows है न वो अब आप कह सकते हैं कम हो गए हैं दोस्तों ठीक है और यह दोनों में हुए हैं चाहिए आप कह सकते हैं इंडस्ट्री में कह लीजी या नाम दोनों में debt flows कम हुए है reason why dividend yield क्योंकि yields बहुत सदा बढ़ देखा जा रहा है जो from long dated debt into जो long लंबे समय के लिए debt में जुड़े रहते थे उसकी बज़ा है अब overnight और liquid schemes में डाला जा रहा है दोस्तों अब आप समझ जाए क्योंकि अभी yields बढ़ देखा नहीं है simple चीज आगे है as interest rate is picking up from here inflows are likely to come into fixed income category from corporate and institutional investor देखे जैसे interest rate दोस्तों आगे चलती रहेगी inflows are likely to come into fixed income category ठीक है जो inflows दोस्तों fixed income category में आ जाएगा from category from corporate and institutional investors ठीक है आगे चलते हैं देखे realization improved and will be maintained at current levels fixed income realization could also witness in increased incremental inflows in debt scheme जो fixed income है जो fixed income realization है वो आने वन समय और बढ़ती दिखाई देगी और जो inflows in debt in schemes है वो भी in most banking channels the company has approvals in place which are now getting converted to business volume into equity side देखे इन most banking channels बहुत सरे banking channels में ऐसा है company के पास बहुत सरे approvals प्लेस में थे जो कि अब business देते हैं आपको दिखाई देंगे ठीक है आगे अगे अगे हम चले कुछ और चीज़ों में आब बात करें आप देखें ना एक important है दोस्तों out of cash flows available 82% those assets are invested in own funds across category जो भी इनके पास total cash flows है उसमें उसमें जो 82% total assets के पास are invested in own funds across category वो अपने खुद के फंड में इन्वेस्टेन है across all categories and sequentially there was a marginal decline staff cost as incentive cost was not there in quarter to financial degree जो staff cost है उसमें भी marginal decline किया क्योंकि इस बार जो quarter two था उसमें incentive cost जोड़ा नहीं हुआ था दोस्तों ठीक है यानि आपको एक यह समझ में आ रही होगी कि short term में कुछ volatility आपको देखने को शायद मिले लेकिन long term में things are very good very good और आने वाले समय में यह company जोगी उपरे इस तरह से काफी जादा correct हो चुकी है अब एक bounce देनी त्यारी कर सकती है मुझे personally जो बहुत अच्छे level लगते हैं वो 220-200 के आसपास के हैं बट मुझे नहीं लगता यह stock वहाँ जा पाएगा दोस्तों बट इसलिए कह रहा हूँ SIP mode पे खरी देने 250-260 के आसपास काफी अच्छे levels हैं और इसमें मेरी सला है दोस्तों long term के लिए सोचें dividend yield जो उसने 4 उपया का इस बार दिया उसके बाद 4% से जादा हो गई है यानि आपको 4% जादा जो आपको savings account में पैसे मिलते हैं interest वो आपको यह stock dividend group में दे ही देगा प्लस जिन levels में treat कर रहा है उसके करण आपको dividend yield तो अच्छे मिलेगी capital appreciation भी आपको बहुत जादा मिलेगा तो यह मेरी personal rhyme मुझे लगता है कि यह काफी अच्छा stock हो सकता है लेकिन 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 यह कोई buying selling के recommendation नहीं दोस्तों purely एक analysis है stock के उपर तो यदि आपको यह analysis आई हो प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल पहली बार रहे हैं सब्सक्राइब जरू कीजेगा यहां तक जुड़े रहे हैं अपना किम्ति समय दिया इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद यह श्वीडियो कानते हैं शेहन दोस्तों